Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल जर्नी ऑफ Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे और घर पर होंगे। गाइज आज मैं आपके लिए आपके ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर ये वीडियो लेकर आई हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपको मेरे चैनल पर सभी इम्पोर्टेंट ऐसे, पोयम, स्लोगन प्रोवाइड कराए जाते हैं जो कि आपके किसी ना किसी कंपटीशन के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होते हैं। तो आपको सबसे पहले हर वीडियो इस चैनल पर प्रोवाइड कराई जाती है और आगे भी कराई जाएगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही कोई आपका कंपटीशन हो आप आसानी से अपने कंपटीशन को पूरा कर सके और कोई ना कोई प्राइज़ जीत सके। तो आज का जो टॉपिक है वो है गैलेंट्री अवार्ड विनर, एक थीम है उसके ऊपर जिसका जो टॉपिक है, जो आपका टॉपिक था वो ये था, dash has instilled the values of courage, bravery and selflessness in me. I will inculcate them in my life by honesty. तो आपका टॉपिक ये था। तो जहाँ पर मैंने कैप्टन विक्रम बत्रा लिखा है, यहाँ आप किसी भी गैलेंट्री अवार्ड विनर का नाम लिख सकते हैं। बट मैंने जो अपना वो लिया है, टॉपिक लिया है, वो किसके ऊपर लिया है? Captain Vikram Batra has instilled the values of courage, bravery and selflessness in me. I will inculcate them in my daily life by honesty. तो जो विक्रम बत्रा हैं उन्होंने मेरे अंदर करेज, ब्रेवरी और सेल्फनेस को क्या किया है, जागृत किया है, ठीक है। और मैं उन्हें अपनी डेली लाइफ में बाय ऑनेस्टी मतलब ईमानदारी से वो निभाता हूँ। तो इस तरह का ये ऐसे हम लिखेंगे जिससे आपका जो ये ऐसे होने वाला है बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। और आगे भी आपके जो और टॉपिक्स दिए हुए हैं ना उसके ऊपर भी मैं जल्दी आपको वीडियो प्रोवाइड करा दूंगी। तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप मेरा इतना सपोर्ट करें कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए देखते हैं क्या यह है ये essay. A soldier sacrifice their live, lives in order to protect a millions other life. तो जो एक सोल्जर होता है, एक सैनिक होता है, वो अपनी लाइफ क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, मिलियंस की लाइफ वो प्रोटेक्ट करता है। The soldiers do not get to lead a very comfortable life. और जो सोल्जर होता है वो एक बहुत ही कंफर्टेबल लाइफ नहीं जीता है every day daily. And still they dutiful protect their own country. और वो निरंतर अपने देश को अपनी ड्यूटी पूरी निष्ठा से निभाकर हमारे देश को सुरक्षित रखता है। They carry their duty with a badge of honour and hence they are so committed towards it. तो जो उसकी ड्यूटी होती है उसके लिए पूरा पूरी तरीके से वो समर्पित होता है। मतलब अगर कोई भी सिचुएशन हो वो अपने कर्तव्य से पीछे नहीं हटता है।
तो ये तो हमने बताया है थोड़ा सा सोल्जर का इंट्रोडक्शन, क्योंकि अगर आप एकदम से ही अपना टॉपिक स्टार्ट कर देंगे तो वो बहुत गंदा लगता है, वो इम्प्रेसिव नहीं होता है। धीरे धीरे आपको टॉपिक पे आना है, ठीक है। आगे देखिए, अब देखेंगे कि गैलेंट्री अवार्ड का क्या रोल है, ठीक है। In Indian army the gallantry award is the proud of a soldier. एक सोल्जर के लिए बहुत गर्व की बात है गैलेंट्री अवार्ड को पाना। Gallantry award are given to show respect for the act of bravery and sacrifice of officers, civilians and armed force. जो ये गैलेंट्री अवार्ड दिया जाता है ये किस लिए दिया जाता है? रेस्पेक्ट शो करने के लिए जा, दिया जाता है, बहादुरी के लिए, बलिदान के लिए ऑफिसर्स को, सिविलियंस को और आर्म्ड फोर्स को। This award are given by the government of India. और जो ये अवार्ड दिया जाता है ये किसके द्वारा दिया जाता है? आ, इंडियन के द्वारा दिया जाता है। बेटा मिनट, ठीक है, ये जो अवार्ड दिया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाता है, जो कि क्या है, ब्रेवरी और सेक्रीफाइस का एक अवार्ड है। And civilians after independence gallantry award namely Paramvir Chakra, Mahavir Chakra, Vir Chakra were instituted by the government of India on 26 January 1950। तो क्या हुआ आफ्टर इंडिपेंडेंस, जब हम स्वतंत्र हुए, हम स्वतंत्र कब हुए? 1947 में। उसके बाद से इस अवार्ड को परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र इन नामों से जाना जाता है, ठीक है। आगे देखिए, Captain Vikram Batra has instilled the value of courage, bravery and selflessness in me. I will inculcate them in my daily life by honesty. तो जो विक्रम बत्रा है उन्होंने मेरे अंदर बहादुरी का और जो खुद को लेकर एक स्वार्थ होता है उसको छोड़कर बहुत सारी चीज़ों को डेवलप किया है, ठीक है, और मैं उन्हें अपने पूरे जीवन में पूरी सच्ची निष्ठा से निभाता हूँ, ठीक है। The last word of Vikram Batra, जो विक्रम बत्रा के लास्ट वर्ड थे वो हम यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि अगर किसी भी गैलेंट्री अवार्ड विनर है जो उसके द्वारा कोई वर्ड्स कहे गए हैं और वो वर्ड्स आप अपने ऐसे में कोट करते हैं तो जो बच्चों आपका ऐसे है वो बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। मतलब आपको, आपका जो ऐसे है वो कह सकते हैं कि 10 बच्चों में से परफेक्ट ऐसे आपका ही होगा अगर आप किसी गैलेंट्री अवार्ड के द्वारा बोला गया कोई ठोट लिखते हैं। तो जैसे मैंने लिखा है आप उसे कलरफुल पेन से लिखें तो बहुत ही बेहतरीन रहेगा। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही हो और आगे भी आपको ऐसी ही वीडियो चाहिए तो प्लीज़ आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
I will either come back after raising the Indian flag in victory or return wrapped in it, but I will not come for sure. ठीक है, तो लास्ट के जो उनके वर्ड्स थे वो ये थे कि मैं वापस आऊँगा तो जो भारत का झंडा है, जीत कर भारत का झंडा फैला कर आऊँगा, वरना उस झंडे में लिपट कर आऊँगा। ठीक है, तो ये उनके बहुत ही, कह सकते हैं कि बहुत ही बेहतरीन शब्द उन्होंने कहे थे। दीज वर्ड्स, ये words of Vikram Batra fill me with desire and bravery do anything for the country. उनके जो ये वर्ड्स हैं वो मेरे अंदर क्या पैदा कर देते हैं, ब्रेवरी पैदा कर देते हैं, इच्छाएँ पैदा करते हैं कि मैं भी अपने देश के लिए कुछ ऐसा करके आऊँ। We should learn to the some qualities by Vikram Batra. हमें विक्रम बत्रा से और कुछ उनकी जो क्वालिटीज़ हैं उनसे, वो क्वालिटीज़ को सीखना चाहिए। अब देखिए मैंने वन टू थ्री फोर करके लिखा है, आप वन टू थ्री फोर करके तो लिखें, बट अगर आपको थोड़ा बड़े, बड़ा ऐसे लिखना है तो आप इनके जो अंदर, मतलब ये हेडिंग्स के तौर पे हो जाएँगे, आप इनके अंदर लिख सकते हैं। अगर आप नहीं लिख सकते तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में, अ, कमेंट कर कर बता दें, मैं एक और ऐसे आपको इस टॉपिक पर प्रोवाइड करा दूंगी, अ, विद मोर वर्ड्स। ठीक है, तो सबसे पहला है एक्टिव पार्टिसिपेशन, मतलब समझे कैसे कि वो एक्टिव पार्टिसिपेशन कैसे था कि जैसे कहीं युद्ध हो रहा है, मतलब कहीं, अ, वार हो रहा है और वहाँ पर जाना है, तो वो सबसे पहले आगे आते थे, नहीं मैं जाऊँगा, मैं अपने देश की सेवा करूँगा, मैं आगे जाऊँगा। तो एक्टिव रहते थे वो हमेशा पार्टिसिपेट करने के लिए। फ्लेक्सिबिलिटी, मतलब वो इतने फ्लेक्सिबल थे कि किसी भी एनवायरनमेंट में अपने आप को एडजस्ट कर लेते थे। कमिटमेंट, जैसे कि आपने कमिटमेंट उनका एक लाइन सुनी है कि या तो मैं झंडा फहरा कर आऊँगा या झंडे में लिपट, लिपट कर आऊँगा। तो ऐसी ऐसी वो कमिटमेंट करते थे जिससे जो अदर सोल्जर थे वो भी ब्रेवरी से भर जाते थे, उन्हें भी ये लगता था नहीं हम भी जीत कर ही आएंगे। प्रॉब्लम सॉल्वर, कोई भी स्थिति हो, कैसी भी स्थिति हो, उसका मुश्किल से मुश्किल का समाधान वो निकालने की क्षमता रखते थे, वो आसानी से उन समाधान को निकाल सकते थे। ठीक है, आगे देखिए, so at last I can say, अतः अंत में मैं कह सकती हूँ that Vikram Batra is my idol, कि जो विक्रम बत्रा हैं वो मेरे आइडल हैं, वो मेरे आदर्श हैं। And I want to become like him, और मैं उन्हीं की तरह बनना चाहती हूँ। एंड डेडिकेट माई लाइफ, और अपना जीवन in service of the country, अपना जीवन इस कंट्री की सेवा में, इस देश की सेवा में बिताना चाहती हूँ। तो ये आपका बेहतरीन ऐसे था। आपके दो टॉपिक्स और हैं, उनके ऊपर भी आपको जल्दी वीडियो मिल जाएगी। आपसे वो वीडियो मिस ना हो तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ताकि जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो वो, तो आप ऐसे ही, अ, बेहतरीन ऐसे पाते रहेंगे और आ, कह सकते हैं कि आपसे जो भी कोई इम्पोर्टेंट टॉपिक आपको लगता है और आपको उसके ऊपर ऐसे चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बता सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप आ, इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप इसकी पीडीएफ हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है nine seven six zero one three one two seven seven से पंद्रह रुपये में इसकी पीडीएफ भी खरीद सकते हैं। तो तब तक के लिए मैं ये ईश्वर से कामना करती हूँ कि आप अपना जो कंपटीशन है उसमें अच्छे से अच्छे पार्टिसिपेट करें, आप प्रथम आए। तब तक के लिए thank you so much, all the best.